आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, हमें क्वेश्चन में बोला है if R is a relation on the set A, ठीक है, सेट ए में हमारा रिलेशन R है और ए जो है वो हमारा कौन से एलिमेंट को कंटेन कर रहा है, सो वन से लेकर नाइन तक के एलिमेंट को कंटेन कर रहा है नंबर को। तो given by x relation y such that कि x equal to three y हो जाए। सो R यानी कि रिलेशन R को अपन कैसे अपन लिख सकते हैं ये हमसे पूछा गया है। तो उसके लिए हमें गिवन है कि x is equal to three y और जो x और y है वो हमारे क्या होने चाहिए, सो A का हमारा यहाँ पे एक एलिमेंट होना चाहिए, ठीक है। तो x equal to three y, x equal to three y, जबकि a हमें गिवन है, a हमें वन से लेके नाइन तक नंबर गिवन है। सो one two three four five six seven eight and nine, okay. So nine तक के एलिमेंट हमें टोटल गिवन है। अब x और y इसी में से कोई एलिमेंट होगा, तो सबसे पहले अगर हमने put x equal to one, so x को अगर हमने sorry y is equal to one put करते हैं अभी, ठीक है। सो अगर हमने y को वन पुट किया, so y is equal to one, तो उस समय हमें यहाँ पे x का वैल्यू क्या मिलेगा, थ्री मिलेगा, यहाँ पे अपन रख सकते हैं। अब अगर हमने put y is equal to two रखा तो उस समय x का वैल्यू क्या मिलेगा, थ्री इंटू टू यानी कि सिक्स, अभी भी सिक्स इसके अंदर आ रहा है, ठीक है। अब हमने अगर y का वैल्यू थ्री रख दिया, so put y is equal to three, तो उस समय x का वैल्यू क्या मिलेगा, सो थ्री पुट करने पे थ्री इंटू थ्री यानी कि नाइन, नाइन इसके अंदर आ रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे हमने अगर पुट कर दिया y is equal to four, तो ये बन जाएगा x equal to three into four यानी कि ट्वेल्व। सो ट्वेल्व हमारा a को बिलोंग नहीं करता क्योंकि a हमारा ट्वेल्व एलिमेंट को कंटेन नहीं करता है, ट्वेल्व नंबर के एलिमेंट को। तो यहाँ पे हमारा थ्री, सिक्स और नाइन ही पॉसिबल है। तो अपन देख सकते हैं कि x और y के कोरस्पॉन्डिंग अगर आप यहाँ पे अपन लिखना चाहें रिलेशन R, तो वो हमारा क्या हो जाएगा, x अगर हमने यहाँ पे थ्री रखा है तो उस समय y हमारा वन है, सो थ्री कॉमा वन, ठीक है। और जब हमने यहाँ पे y को टू रखा है उस समय x सिक्स है, सो सिक्स कॉमा टू, ठीक है। फिर हमने x को अगर थ्री रखा है, सॉरी x को अगर नाइन रखा है तो उस समय y हमारा थ्री है, ठीक है। तो three comma one, six comma two और नाइन कॉमा थ्री, यही हमारा कोई ऑप्शन सही हो रहा है, ठीक है। So three comma one, six comma two, sorry three comma one, उसके बाद हमारा क्या है सिक्स कॉमा टू, ठीक है, फिर नाइन कॉमा थ्री, यानी कि option two is correct. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।